हिलो फ्रेंज वेल्खम है आपका दानी डिजाइन्स में आज हम बनाएंगे खुबसूरा सकटफक वाला नेक डिजाइन वीडियो में एंड तक बने रहीगा कोई भी पॉइंट मिस्स मत कीजिएगा चलें बिन आपका टाइम वेस्ट किये वीडियो करते हैं स्टार्ट सबसे पहले हम नेक पैटरन की कटिंगा लेंगे जिसके लिए हमने चुड़ाई लिए साठे तीन इंच की ठीक है देन उसके बाद इसके लंबाई हम लेंगे पांच इंच की ठीक है देन उसके बाद यहां से भी लीचे से भी साड़े तीन इंच पर निशान लगाके एक बोक्स की शकल का पैटर्न बना लेंगे यह देख लिए फ्रैंस इस तरीके से देन उसके बाद यहां से हमने एक यूज शेप में नेक पैटर्न ड्रॉ करना है सबसे पहले आप ऐसे रॉफ फरिक में ड्रॉ कर लीजिएगा चहां पर आपको लगे कि यह सही है वहाँ पर आप इस तरीके से गाड़ा कर लीजिएगा ठीक होगा फ्रैंस यह करने के बाद हम कम से कम आदा आदा इंच के इसके बाहर का दबाव का निशान लगाएंगे यह इस तरीके से हमने आदा आदा इंच पर इसके बाहर के दबाव का निशान लगा लेना उसी शेप में यह लगाने के बाद हम इस तरीके से गाड़ा कर लेंगे वही से पहले रफ फरिक में ड्रॉ कर लेंगे फिर गाड़ा कर लेंगे दैन उसके बाद हम इसकी कटिंग कर ल इंच के नीचे ऐसे पैटरन ड्रो करेंगे हाट शेप का जो ऐसे हाफ में आएगा क्योंकि गला हमारा फोल्डिंग में ठीक है जब यह ओपन होगा तो यह आपका मुकमल हाट शेप में आजएगा तैन उसके बाद वह याद आते हैं इसके बाहर के दबाव मार्किंग कर लें ठीक होगा बैर के दबाव कटिंग करने के बाए जों से मारा होट शेप का पैटरन हम वो कटिंग करेंगे यह देख लें फ्रेंज जों से मरे पैटरन कुछ नीट नहीं बना तो आप अगर वैसे मार्किंग में नीट ना बने तो आप कटिंग को दुरान भी इसमें वेंटर में हम इस तरह के से हलकी सी नौक बना लेंगे ठीक होगा फ्रेंज देन उसके बाद एजुन साब का नेक परटन है यह उच्छ तरीके से बन के रेडियो जाए गा दैन उसके बाद हम शेट का फैप्रिक लेंगे और उसके उपर इसको प्रेस के साथ अच्छे तरी आल राउंड इसकी कटिंग कर लेंगे जैसे जैसे बाइसे इसका बैटन बना होगा यह फ्रेंज आल राउंड कटिंग करने के बाद यह जोंसे आपके कॉर्णर्स होंगे इन में ऐसे कट लगाना मत भूलिएगा क्योंकि यह अगर नहीं लगाएंगे तो आपके फोल्डिंग अच्छे तरीके से नहीं होने वाली है देन उसके बाद इसे हमने बहुत छोड़ाते हैं से हम ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए हम अच्छे तरीके से प्रेस लगा लेंगे ठीक होगे फ्रेंज वैसे तो से फोल्डिंग करने के बाद हम यह एक पीश लेंगे जो के हमारा होगा दो फाई दो एंच का यह देख लिए फ्रेंज इस तरीके से इसे हम ऐसे से ट्राइंगल शेप में फोल्ड करते हुए इसके साइट से कॉर्णर होंगे इनको हम ऐसे उपर की तरफ करते हुए सेंटर में हलकी से चुनर डालेंगे और इसके उपर स्लाइ लगा लेंगे ठीक होगे फ्रेंज यह देखे हम इस तरीके से चौन से इसके पैटर्न है यह बना लेंगे यह देखे फ्रेंज इसके उपर कम से कम अपने आदे एंच का नीचे चोड़ के उपर चौन से फालत होगा उस सेंटर में हलकी से चुनट देते हुए इसके ओपर लगा लिनीुए ठीक होगा फरेंज की देखने इस तरीके से आपने कम से कम जादा से जादा पीसी बना के रख लेने हैं इसके पर जो हमरा नेक पैटन होगा उसे हम शेट के ओपर चाहिए ठीक है हमने नीचे जो हमरी सासा लगानी है बुकरम से ज़्यादा दूर नहों और नाइब बुकरम के उपर आनी चाहिए ठीक होगे फ्रेंज बुकरम के साथ आपने यह आल राउंड लगा लेनी है आल राउंड लगाने के बाद हम इसके बीच में जो सही कपड़ा होगा उसे हम ऐसे कटिंग कर लेंग ऐसे इə चैस में कटिंग करने के बाद हम इस के इसके घुले यह मैं ऐसे कट लगा लेंगे इससे क्या होगा कि जो नसी आपड लेंगे यहीं चिंसे में फोल्ड करने के बाद इसके ओपर हम अच्छे तरीके से प्रेस लगा लेंगे ठीक हो गया मैं मुकमर प्रेस लगाके तो आपको इसकी लुक दिखाता हूँ यह फ्रेंस इस तरीके से हमारा पैटरन की अच्छ पन के रेडी हो चुका है दैन उसके बाद जोंस से की सायड्य होगी वहाँ पर हम कनारी की स्लाई लगा लेंगे लेकिन उसके साथ साज जोंस से आपने यह छोड़े पीसी बनाये थे हम यह लगा लेंगे तेख कम से कम आदे इंच का पहले वले से गैब छोड़के तो इसके उपर ऐसे स्लाई लगा लेंगे ठीक होगे फ्रेंस और यह जोंसी स्लाई यह आपने किनारी की लगानी है ठीक होगे और सेम इसी तरीके से आपने आल राउंड लगा लेने हैं सिर्फ जोंसर नीचे हाड़ दर जोर उटूंगा और फ्रेंस नीचे से जोंसर यह हाड़ शेप का पैटर्ण हैगा यहाँ से अपने सिर्फ ऐसे किनारी की स्लाई लिगा लेनी है ठीक है और उसके बाद पर जोंसी को लाई आईगी महां से आपने यह पीसिस लिगाना शुरू कर लेने हैं और फ्रेंस यह डिजाइन अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा यह फ्रेंस इस तरीके से आपने आल राउंड यह पीसिस लगा लेने हैं पीसिस लिगाने के पाद जून से अंदर वली इसकी साइड होगी बोक्रम साथ साथ हमने इसके भी ऐसे स्लाई लगा लेनी है अल राउंड ठीक है अगर आप चाहें तो यहाँ पर आप ऐसे मारकिंग भी कर सकते हैं अगर आप ऐसे अंदासे से लिगा सकते हैं तो मच बेटर है नहीं तो आप ऐसे इसके पुक्रम के साइड़ों पर पहले मारकिंग का लीजेगा तेन उसके में रखेगा कि स्लाई नापकी कटे है देन उसके बाद हम यह जोएंड लेंगे और इसका जूंसा गैप होगा नीचे जूंसे हमने स्लाई लगाई होगी उससे थोड़ा सा बाहर की तरफ रखते हुए हम इसके ओपर भी स्लाई लगा लेंगे ठीक होगा फ्रेंस यह देख स्लाई लगा लेनी है ठीक होगा यह फ्रेंस इस तरीके से आल राउंड लगाने के बाद हम इसके बीच में ऐसे कट्स लगा लेंगे और इसे अंदर की तरफ फॉल्ड कर लेंगे ये फ्रेंस से ये देख लेंगे इस तरीके से अंदर की तरफ फॉल्ड करने के बाद हम इसके उपर अच्छे तरीके से प्रेस लगा लेंगे तांकि ये अच्छे तरीके से बैठ चाहे ये फ्रेंस आल-डरांड स्लाई लगाने के बद हम एक और पीस लेंगे शैट डाजने के साथ कोई और उसको इस तरीखे से दोनों साईडों से आदा आदा इंच फόल करेंगे सबसे पहले आपने इस तरीके से एक साइट से फॉल्ड करते हुए इसके ओपर अच्छे तरीके से प्रेस लगा लेनी है ठीक हो गया देन उसके बाद ऐसे दूसी साइट से भी कम से कम आदे इंच का तबह लेते हुए आपने इसे fold करके इसके उपर press लगा लेनी है ठीक हो गया और last में आपने इसे center में से fold करना है और इसके उपर एक दफ़ा फिर से अच्छे तरीके से press लगा लेनी है ठीक हो गया और यह जो उनसे हमारा piece ready होगा इसके बीच में हम इस तरीके से जोन से हमरा जोइन लैस का तबाव होगा हम वो रखेंगे और इसके ओपर किनारी की सलाई लगाएंगे यह देखलें फ्रेंस इस तरीके से आपने बिल्कु जोइन लैस के साल- laquelle इसको ऐसे रखना और इसके उपर कनारी की सलहह लगा लएनी है ठीक हूए फ्रणज अगर हो सके तो इसके बीच में कट भी लगा लिए तक्यूंसे कुलाई ही आपके एच्छे तरीके से आजएगी ठीक हो या फ्रेंस ये देख से अपने ऐसे कुलाई में काट लगा लएने है धैन उसके बाद इसके बीच में ऐसे चोंडास को रखते होए इसके उब पर हम अच्छे तरीके से कनारी की सलाई लगा लेंगे थेखा हूगे फ्रैंस यह देखनें इस एक किसार है लगाने के बाद इसके सेंटर में हम ड्रोरी लूप मैंनेसे बनाकर रखी थी यह धेखे जो हमसे डोरी लूप का सेंटर होगा, वो आपने ऐसे इस तरीके से नेक के सेंटर में रखना है, और इसके पर सबसे पहले तो आपने इस स्लाइब को अच्छे तरीके से पका कर लेना है, यहाँ पर यह देख लें, दोदोफ हम इस स्लाइब लगा लेंगे, देन उसके बाद इसे ऐसे क्रॉस की शकल में ऐसे करेंगे, यह देख लेए फ्रेंज इस तरीके से, और इसके ओपर फिर एक स्लाइब लगा लेंगे, और इसके बीच में आप कम से कम इतना गैप छोड़ी का, कि आपका जोँसा स्मॉल साइस का पल लोता है, वो आजए, ठीक होगे फ्रेंज, देन उसके बाद पर इसे हम ऐसे एक दिफ़ा क्रॉस करेंगे, और इसके ओपर ऐसे स्लाइब लगा लेंगे, ठीक होगे फ्रेंज, यह देख लेंए इस तरीके से, और सेम इसी मेथेट से आपने नीचे जो उसी नौक होगी, हाड़ शेप की, वहाँ तक आपने ऐसे यह पैटर्न बना लेना है, ठीक होगे फ्रेंज, और यह जो उसी डोरी लोग की लेंथ है, यह हमने कम से कम एक मीटर के लिए नहीं है, ठीक होगे, यह देख लें इस तरीके से, जो उसी हमारी नीचे हाड़ शेप की नौक है, वहाँ तक हमने यह पैटर्न बना लेना है, यह बनाने के बाद, फ्रेंज, हम यह स्टोरी लोग के नीचे, एक टसल से बना लेंगे, उसके लिए हम शेट का फैप्रिक लेंगे, और इसे ऐसे डबल फॉल्ड करते हुए, नीचे से हम इसकी घुलाई के लेंगे, यह देख लेंगे, उपर से हमारा एक कॉर्णर है, नीचे से हमने ऐसे घुलाई कर लेनी है, ठीक है, देन उसके बाद हम इसे, सेंटर में से भी दो कर लेंगे, क्युक्कि हमुरी gegen दोनों साइड ओ लेंगे, नmm उसके बाद ऐसे डबल फॉल्ड करते हुए, इसके उपर शॉलाई लेंगे, ठीक होगी, यह देख लें, गेन उसके बाद सेम ऊसी तरीके से, इसके सेंटर में हम इसके से जौन से हमारी डूरी लूप वह रखेंगे और इसके उपर लगा लेंगे ठीक होगा फ्रेंज सबसे पहले आपने उपर इस वीशाइब को पका कर लेना देन उसके बाद इस लाइब यह से साइड पे ले जाना है इस तरीके से कॉर्णर की तरफ तो फ्रेंस आप ऐसे डबल स्लाई भी लगा लीजिएगा जिससे क्या होगा कि यह स्लाई अच्छी तरीके से पकी हो जाएगी देन उसके बाद हम इसे ऐसे सीधा कर लेंगे यह देखे लिए फ्रेंस इस तरीके से जोंस हमारा कुपसूरा सा टसल से यह बन के रेडियो हो जाएगा और नीचे से आप अगर फालत हुए तो चाहें तो आप इस तरीके से ऐसे कटिंग कर लीजेगा यह फ्रेंस यह हमरे टसल बन चुका तो फ्रेंस इसके बाद हम जोंस ही नीचे सेंटर में बैटर बना होगा उसके बीच में पाल लगा लेंगे हैंस चेचिंग की मदद से सबसे पहले आपने इस स्लाई को इस तरीके से पका करना है दन उसके बाहर हम इस ततरीके से पल रखेंगे और इसके साथ ऐसे टाइच आएगे ये देख लिए अच्छे तरीके सा अपने एटाइच कर लेने, दन उसके बाद इस जूनUp इस शुनूंसी श्लाइ लगे झाल झाल